ये बैठक होने वाली है। आपको बता दें, वहीं महाराष्ट्र पर बयानों का भी दौर लगातार जारी है। हालाँकि जिस तरह से NCP नेता माजिद मेमन ने कहा है कि अजीत पवार की बगावत जो है वो किसी तरह की नहीं, सीधी सीधे बगावत को खारिज कर दिया है। क्या कहना है उनका, सुनाते हैं आपको। उनसे बात की हमारे सहयोगी मोहित बख्शी ने।
महाराष्ट्र के भविष्य का फैसला सुप्रीम कोर्ट में होना है और इस वक्त हमारे साथ सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ वकील और NCP के सांसद माजिद मेनन साहब हैं। मेनन साहब, किस तरीके से आगे बढ़ेगी बात?
देखिए, कल जिस तरह से अदालत ने रविवार होने के बावजूद इस मामले को सुनने की रजामंदी बताई और रविवार होने के बावजूद लगभग पौना घंटा कल सुबह सुनवाई हुई, मैं खुद अदालत में था और चूँकि सरकार की तरफ से, सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से, केंद्र सरकार की तरफ से ये कहा गया कि कुछ कागजात नहीं हैं, हमें सरकार गवर्नर के पेपर नहीं मिले हैं वगैरह वगैरह, तो हमें समय चाहिए। दो दिन का समय मांगा, लेकिन न्यायालय ने कहा कि नहीं, दो दिन का समय नहीं मिल सकता, कल सवेरे यानी आज साढ़े दस बजे आप यहाँ तैयार होके आ जाइए।
चार और विधायक जो मिसिंग बताए जा रहे थे वो भी अब मिल गए हैं, वापस शरद पवार के पास जा रहे हैं।
बिल्कुल, देखिए, शरद पवार की शख्सियत जो है, उनका व्यक्तित्व जो है ना, वो अजीत पवार उनके सामने बोना है। अजीत पवार उनकी पैदावार है। अजीत पवार ये भूल रहे हैं कि उनके साथ उनके चचा ने कितना कुछ किया है जिसके बल पर वो आज यहाँ खड़े हैं, वरना अजीत पवार की हैसियत क्या है। बड़ी दुख की बात है कि मुझे, मैंने तो बल्कि ट्वीट करके ये कहा कि अजीत पवार अब भी जाग जाएं, अगर वो नहीं जागते तो मैं समझता हूँ आने वाले दिनों में गद्दारी और बेवफाई की मिसाल अजीत पवार की दी जाएगी।
वीडियो जर्नलिस्ट सिद्धार्थ के साथ मोहित बख्शी, न्यूज़ नेशन, दिल्ली।